कहाने की शुरुआत हुई एक आदमी को दिखाने से जिसका नाम निकी होता है। वो होटल में बैठ कर खाना कहा रहा था कि तब ही एक लड़की आकर उसकी पास बढ़ जाती है। वो निकी को कहती है कि वो सामने वाला बुड़ा आदमी मुझे परिशान कर रहा है। वो समझ रहा है कि मैं अकेली हूँ, अकेली समझ कर तैंग कर रहा है। उसने पर निकी से कहा कि तुम थोड़ी देर के लिए मेरी दोस्त होने का नाटक करोगी। प्लीज आ कि उसे ये लगी कि मैं तुम्हारे साथ हूँ और वो मुझे परिशाना करे। उसकी ये बाद सुनकर निकी मान तो गया, लेकिन वो लड़की जिसका नाम जेस था, उसकी तरफ अजीर तरह से देखने लगता है। जेस पूछती है, क्या तुम कोई सीरियल किलर खूनी हो, जो इस तरह मुझे घूर रहे हो। निकी कहता है कि मैं कुछ नहीं कह सकता, ये तो सामने वाले पर हैं कि वो मुझे किस तरह का सोचता है और मैं वैसा बनता हूँ। अब दोनों देर रात तक ऐसे ही बातें करती देए, इनकी दोस्ती हो जाती है। पिर और वक्त साथ गुजारने के लिए कमरे में चलीगी। जहां तब ये एक आदमी कमरे का दर्वाजा खोल कर अंदर आ जाता है। अकसा रहा था और उसके कहने पर भी वो आदमी गोली नहीं चलाता। इसलिए नकी उट खड़ा हुआ तब यहां जैस अपना मूँ खोलती है। उस आदमी को कहनी लगी। यहां निकी भी काफी बड़ा माहिर लोटेरा था और वो अब चुप चाप वहां से निकल जाता है। वोटल की कमरे से निकल कर जैस जब जा रही थी तो निकी भी उसकी साथ साथ चलने लगता है। वोसे शराब पीने के लिए आफर करता है। जैस भी उससे काफी मतासिर हुई थी इसलिए वो उसकी आफर माल लेती है। यह दोनों बार में आकर शराब पीने लगी। जैस उससे चोरी करने की स्किल्स महारतों की बारे में पोच्छने लगती है। जैस उससी बताता है कि चोरी लोट मारके इस खेल में सबसे जुरूरी चीज़ है फोकस। असाने से चुरा पाया, क्योंकि तुम्हारा फोकस मेरी तरफ था और मेरा तुम्हारे तरफ, जो देकर जेस भी काफी चौंग गई, इस महारत से मुतासिर भी होती है, अगले दिन ये फिर से मिली, जेस उसे काफी जित करती है, तब निकी उसे ये बताने के लिए मान जाता ह कि हम लोग टीम में कैसे काम करते हैं, मतलब वो अकेला नहीं था, उसके कई सारे साथी भी निकी के साथ चोरिया अंजाम देते हैं, तो अब जिस भी उसकी टीम का हिसा बनकर एक भीड़वाड़ी जगा पर आती है, सामने की बालकनी में निकी भी खड़ा होकर इन पर नज निकी के टीम का एक लड़का जैस को समझाता है कि हम चोरी कैसे अंजाम देंगे, और अब ये लोग फोरन अपने काम पर लग जाते हैं, यहां जैस की चोरी की महारते देकर निकी और उसके साथी काफी हिरान भी हुए, साथी खुश भी हो रही थी, यानि निकी बेवाकू समझ रहा था लेकिन वो तो काफी स्मार्ट निकली, आगे निकी जैस को वो जो का दिखाता है जहां चोरी का समान बेचा जाता था, यहां पर चोरे किया हुआ बहुत कीमती महंगा समान पड़ा हुआ था, जिन मेंसे एक नेकलिस जैस को काफी पसंद आ गया, वो उसे उठ ठाकर पहन कर देखने लगती है, निकी उसे यह वापिस रखने का कहता है, समझाने लगा, यह देखो अभी हम इतने अमेर नहीं हुई कि अराम से अपने एश वेले जिन्दगी गुजारें, हमारे पास अभी सिर्फ इतना ही पैसा है कि हम अपना गुजारा कर सकें, इस तर और वक्त साथ गुजार सकी, लेकिन उसने मना कर दिया कि नहीं मैं अभी मसरूफ हूँ, तो अब गाड़ी लेकर जैस अकेली ही होटल में आ जाती है, वो जब कमरे में थी, तब निकी की बारे में ही सोच रही थी, ऐसा लग रहा था, जैसी वो उससे पसंद करने लगी हो, और तबी दर्वाजे की बेल बची, जैस ने जब दर्वाजा खुदा तो वाँ और कोई नहीं बलकि निकी था, यानि वो भी खुद को रोक नहीं पाया, और ये डोनों साथ वक्त गुसारने लगते हैं, अब अगले दिन जैस एक आदमी से बात कर रही थी जो निकी का दो दोनों बाते कर ही रहे थी कि तबी निकी की दोस्त को दोरा पढ़ने लगा, वो दर्व से चिलना दी लगता है, दरासल ये सब भी निकी और उसके साथियों का ही प्लाइन था, उसकी हालत देकर लोग घब रा गए, और अब चैस से सब का फोकस उसकी तरफ हुआ, ये देकी उन्हें बताता है कि इस बार हमने अपना बहुत बड़ा टारगेट हांसिल किया है, वन पॉइंट डू मिलियन डॉलर्स का, उसका एक साथी निकी को सारे पैसे देते हुए कहता है, कि इन पैसों को संभालने की जिमेदारी तुम्हारी है, और हाँ, जुए बाजी से दो रहना, अगले दिन निकी और जेस एक मैच देखने के लिए स्टेडियम में आती है, अब जब एक लड़की अपनी सीर से उठकर वहां से जाने लगी, तो जेस निकी से ये शर्ट लगाती है, कि इस लड़की को जाते हुए तकरीबन आठ लोग देखेंगे, निकी कहता उस आदमी से शर्ट हार जाता है, इसलिए अब निकी उससे 10,000 की शर्ट लगाता है, वो अमीर आदमी को कहता है, कि अब जो भी प्लेयर बाल को पकड़ने की कोशिश करेगा, उससे कैच छोट जाएगा, जबकि अमीर आदमी कहता है कि नहीं, वो कैच पकर लेगा, और पकर लिया था, यानि कि निकी ये शर्ट भी हार गया था, अब तक निकी उस अमीर आदमी से 5000 डॉलर से भी ज्यादा पैसी हार गया था, ये देकर जिसको परिशानी होने निकी, वो निकी को कहता है, कि चलो, अब मैं यहां से चलना चाहिए, पर निकी जिसे बहुत गुसा और इस बार वो अपनी 1.2 मिलियन डॉलर्स की बड़ी शर्ट लगाने के लिए तयार हो गया था, वो अमीर आदमी को कहता है, कि चलो, 1.2 मिलियन डॉलर्स की शर्ट लगाओ, हम ये शर्ट कार्ट पर लगाएंगे, जिसके बाद ही दोनों कसीनों में आगे, और अब निकी सारे पैसे टेबल पर रख देता है, इस सबसे जेस काफी परेशान थी, वो अभी भी निकी को यहां से चलने का कहा रही थी, लेकिन वो उसकी एक ना सुनकर अमीर आदमी को शर्ट के लिए चेलेंज कर देता है, क्योंकि उस आदमी की पास भी पहुत सारा पैसा था, इसलि जेस की परेशाने बढ़ने लगती है, और अब तो निकी भी चुप चाप यहां से जाने लगा, तब अमीर आदमी उसे टेंस करवा कर कियता है, कि बई अगर किसी बड़े प्लेर की साथ खेलोगे तो ऐसा ही होगा, जी उस सुनकर निकी को खुछ सा आ गया, साथ ही उसे कहता है कि अब मैं डबल पैसनों की शर्ट खेलना चाहता हूँ, यानि टू पॉइट टू मिलियन डॉलर स्की, हैरान कुन बात यह थी कि अभी उसकी पास एक रूपिया भी नहीं था, मगर वो फिर भी शर्ट लगाने की जेद कर रहा था, निकी अमीर आदमी को कहता है कि तुम ग्राउंड में खेल रहे किसी भी प्लियर का नंबर नौट करो, और मैं ये इन्दाजर लगा कर तुम्हीं बताऊँगा कि तुमने किस प्लियर को अपने दिमाग में सोचा है, पर इसके लिए अमीर आदमी ने मना कर दिया, वो कहता है कि मुझे तुम पर यकी नहीं अपने दिमाग में सोचा, तब निकी जैस को समझाता है कि अभी बाहर जाओ, और बस प्लियर की बारे में सोचकर मुझे बता देना, जैस ने ऐसे किया, वो दोर बेन के जरिये काफी दीर तक प्लियर को देखती रही, पर उसे कुछ भी समझ नहीं आती, इस तोरान अमीर निकी को कहता है कि अगर तुम चाहो तो अभी भी ये बेट वापिस ले सकते हो, पर वो मना कर देता है, क्योंकि ये रिस्क वो लेना चाहता था, और अब कुछी दिर बाद जैस प्लियर की तरफ देखकर काफी हरान रह जाती है, क्योंकि वहाँ पर निकी का दोस बेख खे तुम ये शर्ट जीत गई हो, हाँ बचपन नंबर वाला ही वो प्लियर था, जो सुनकर जैस को भी काफी हैरत दी, क्योंकि उसे यकीर नहीं आ रहा था कि निकी 2.2 मिलियन डॉलर्स जीत किया है, और अब ये दुनों सारे पैसे लेकर यहां से निकल जाती है, गाड़ी में अगर जैस निकी पर काफी घुसरा करने लगी, उसे मारने लगती है, कि तुमने अभी तक मजी अपने प्लैन की बारे में नहीं बताया, कि आखर कैसे इतनी बड़ी रकम तुम जीत के, जबके कुश्टीर पहले तो यही लग रहा था, जिसे तुम्हारे गुस्से की चला कि मैं पचपन नंबर ही चुनूंगी, तुमने इतना बड़ा रिस्क कैसे लिया, तब निकी बताता है कि काफी वक्त पहले से मैं की बात तुमारे जहन में डाल रहा था, साथ साथ अमीर आदमी की दिमाग में, और अभी यहां से कहाने कुछ वक्त पहले आ जाती है, ह ना कि बैनर्स पर लोगों ने पचपन नंबर पकड़ा हुआ था, यह भी उनकी चाल थी, अमीर आदमी को दिखाने के लिए, और आज जिब वो मैश देखने आ रहा था, तो उसकी नजर निकी के दोस पर पढ़ गई, इसलिए उसने जहन में पचपन नंबर बिठा लिया, क्योंकि उसका नंबर भी पचपन ही था, यही वज़ा है कि शर्त की दुरान भी इसने यही नंबर चुना, और अभी सारी बाती सुनकर जैस काफी खोश हो जाती है, वो फिर से मतासिर हुई, निकी उसे कहता है कि तुमने भी काफी अच्छा काम किया, जो कहकर वो जैस को निकी उसे रोकने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वो बिना कोई बास सुने वहां से चिडा गया, इस बात को लेकर जैस रोने लगती है, वो निकी को पसंद करने लगी थी, मगर उसका इसना अच्छानक के लिए जैस को बहुत बुरा लगता है, और अभी हां से कहानी त अच्छा मेकैनिक बताकर गैरी से मिलने जाता है, जिब निकी वहां से चिला गया, तो गैरी का गार्ड कहता है, कि इससे जरा समल कर रहे ना, क्योंकि इस आदमी पर मुझे बिल्कुल भी बरोसा नहीं है, वहरब शाम को निकी एक पार्टी में आया, जहां उसे गैरी नही उसे बुरा लगा, इसलिए वह पार्टी से बाहर चला जाता है, वह एक जिगा खड़ाई था कि तब यहां जैस आई, उसे कहती है, कि मेरा उसके साथ तालुक बन चुका है, लेकिन वह मेरे माजी की बारे में कुछ नहीं जानता, इसलिए तुम भी प्लीज गल्टी से भी उसके सामने जिकर मत कर देना, और अब निकी पार्टी में आकर बहुत सारे शराब पी जाता है, क्योंकि उससे ये बाद बरदाश नहीं हो रही थी, कि जैस मेरे सामने किसी और के इतने करीब है, अब निकी को वो साथ तो पहने ही बहुत था, ओपर से उसे शराब कभी पर देता है, अगले दिन गैरी का मेनिजर जप निकी को काम समझा रहा था तो पूल की पास जैस आई, जहां गैरी भी लेटा हुआ था, और अब एक बार फिर से उन्हें इतना करीब देखकर निकी जलने लगा, उसका फोकस दोनों की तरफ ही हो जाता है, मेनिजर से मिलने जैस की बात वो जैस की पास आया, उसे कहता है, कि तुम्हें इस तरफ के कपड़े पहन कर यहां नहीं आना चाहिए था, क्योंकि यहां कुछ लोग तुम्हें अजीब तरा से देख रहे हैं, जो बात मुझे बिलकुल पसे नहीं आ रही है, पर जैस उसकी बातों को निजर क्योंकि बहुत नराज थी, इसलिए अपने की अपने दोसके जरीए ही जैस को मनाने के कोशिश खाणता है, क्योंकि वो जैस का भी काफी अच्छा दोस बन गया था, निकी अपने दोसके जरी जैस के पास वो ही नेकलिस घिफ भेशता है, जो उसने चोरी की समान्वाली सकती इतना कहकर वो यहां से निकल जाती है अब उदास होकर निकी जब होटल में वापिस आया तो जस उसकी दर्वाजी पर पहने से बैठी हुई थी सच तो यह ताकि वो आज भी उसे पसंद करती थी इसलिए खुद को यहां आने से वो रोक नहीं पाई और अब यह दुन्य कमरे में आकर फिर से एक साथ वक बुजारने लगते हैं अब अगली सुबह बगार बताए गैरी का गार्ड निकी से मिलने आ जाता है वो दर्वाजा खट-कटाता है तो निकी फोरन जाकर दर्वाजा खोल लीता है अब गार्ड कुस पर शर्ख हो रहा था उसे एहसास जैसे निकी की साथ कमरे में और कोई भी मुझूद है इसलिए वो कमरे में आकर हर तरफ तलाशी लेने लगा पर यहां उसे कोई भी नहीं मिलता क्यूंकि जैस गार्ड से बशने के लिए साथ वली बालकनी में जाकर छुप गई थी अगले दिन गैरी का मैनेजर काम की बद जैसके साथ यहां से चिले जाने का प्लान बनाता है और अब जब यह दोनों गाड़ी में बैठकर यहां से निकल रहे थी तो तभी गैरी का एक आदमी भी अपने गाड़ी से इनका पीछा करनी लगता है वो अपने गाड़ी को जोर से इनकी गाड़ी में लाकर मार देता ह जिससे दोनों भी होश होगे अब जब दोनों को होश आई तो वो खुद को कुर्सी सी बंदा हुआ देखते हैं उनके सामने गैरी था असल में गैरी को पहने ही पता चल चुका था कि निकी यहां मुझे लूटने के इरादे से आया है इसलिए काफी पहले से उसने अपने आदमियों को निकी के पीछी लगा दिया था चुद दिन रात उस पर नज़र रख रहे थी पर यहां गैरी को यह समझ नहीं आती कि इतनी सक्सिक्योटी होने की बाद भी निकी नी पासवर्ट का पता कैसे लगवा लिया उसने जब इस बारे में पूछा तुने की जवाब दीता है कि जब मैंने तुम्हें जैस की इतने करीब देखा तो मैंने भी उसकी करीब जाने का फैसला किया मैंने जैस को वो नेकलिस चो गिफ्ट बिचवाया था उसमें एक खुफिया चिप लगा दी थी और जब जैस तुम्हारे कमरे में आई तो चिप की लपटप की पास आने पर मुझे तुम्हें लपटप की एकसेस मिल गई यानि अब मैं तुम्हारे लपटप की साथ कुछ भी कर सकता था और इसी तरीके से मुझे तुम्हारे पासफ़र्ट का पता चिला लेकिन हाँ जैस को इस पर में कोई आइडिया नहीं था बलगे मैंने एक बार फिर प्यारता नर्टे करके उसे भी वकूफ बनाया यही सुनकर गैरी और उसका गार्ड जोर जोर से हसने लगती है और अब तभी गैरी जैस की मूँ से टेप अटाता हैं तो वो भी अपना मूँ खोलती है कि मेरे और गैरी की बीच कभी कोई तालुक था ही नहीं यानि वो भी उसे लोटने के इरादे से ही आई थी जिस पारे में गैरी को पतन लग गया था असल में जब जैस गैरी की पार्टी में आई तो उसने वा निकी को देख लिया था इसलिए वो जान वुचकर गैरी की पाल जाने लगी ताकि उसे यही लगी कि वो दुनों तालुक में हैं जिबके असल में तो ऐसा कुछ भी नहीं था यह कहकर कि अब हम इसका एक और जोट नहीं सुन सकते जिसके बाद वो गार्ट जिस फर भी गोले चिलाने के लिए आगे बढ़ता है तब गैरी उसे यह कहकर रुख देता है कि मैं यहां पुलस का कोई तमाशा बनाना नहीं चाहता रुख जाओ जरा और हाँ अब से इस मामले को तुम ही समालोगे जो कहकर वो यहां से चला गया निकी जखमी था इसलिए उसके सांसे रुखने लगती है तब गार्ट जर्दी से आगी आया एक पंप से उसकी गोले निकाल कर कहेता है कि गोली दिल पर नहीं लगी तुम बच भी जाओगे जल्दे ठीक भी हो जाओगे जिसके बाद यहां जिसको भी पता चल गया कि गार्ट का यह गार्ट और कोई नहीं बलके निकी के डैड है जो अप निकी की गोली निकाल चुके थे वो पिर जिसकी मदद से सारे पैसे लेती है और जखमी निकी को लेकर हॉस्पिटल की दरफ चल दिये यह गार्ट में थी जहां जिसको बातों ही बातों में पता चल गया था कि निकी ने गैरी को लोटने की प्लैनिंग तीन साल पहले ही बना ली थी तो तब से उसकी डैड गैरी की लिए गार्ट का का काम करे थी ताकि वुँ अपने ब्लोस्टा बना सके अपने डैड की मदद से उसने गैरी की पासफट का पता लगवाया था यानि उस टेम निकी ने छूट बोला था कि मैंने यह काम जैस की जर्वील किया निक्य के कहने पर ही उसके डैड ने गोरी चिराई क्योंकि अगर वो ऐसा ना करती तो गुस्से में गहरी ही दोनों को शूट करकी मार दीता और अब जल्दे ये लोग हॉस्पिटल पहुंच जाती हैं उसके डैड और जैसु से अंदर ने जाने लगी अब निक्य किये की सजा उसे मिल बे चुकी थी और क्योंकि जैस्पि उसके जैसी थी इसलिए माफ परकर उसे अपना लीती है और अभी दोनों ऐसे अपने महारतों से चोरिया करते रहेंगे और अपने जिन्दगी काफी अच्छे से गुजारेंगे यानि अब इनका सिर्फ गुजारा ही नहीं होगा बलती ही अराम से एश्वली जिन्दगी जी सकते हैं जो दोनों का ही सपना था और इसी के साथ ही इस फिल्म की कहानी भी यही पर खत्प बचाती है